नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका hindiknowledgeshow में। तो दक्षिण चीन सागर में चीन के खिलाफ एक और देश ने मोर्चा खोल दिया है। उस देश का नाम है दक्षिण कोरिया। जी हाँ, दरअसल दक्षिण कोरिया ने 20 नए स्पेशल एफ थर्टी फाइव खरीदने का सौदा और कर लिया है अमेरिका के साथ, जबकि दक्षिण कोरिया पहले से ही 40 एफ थर्टी फाइव खरीदने का सौदा कर चुका है। और ये ऐसा नहीं है कि हमने ये पैटर्न अभी देखा है, इससे पहले जापान ने भी नए एफ थर्टी फाइव खरीदने का सौदा किया था, जबकि उसके पहले से ही उसने अमेरिका के साथ एफ थर्टी फाइव का सौदा करके रखा था। तो ऐसा ये देश कर क्यों रहे हैं? ऐसा इस नए एफ थर्टी फाइव में है क्या जो ये अलग से खरीद रहे हैं? इस स्पेशल एफ थर्टी फाइव में है क्या? इसके अलावा एफ थर्टी फाइव से भारत को क्या फायदा होगा, खासकर कि दक्षिण कोरिया ने जो खरीदा है इससे भारत को क्या बेनिफिट मिलने वाला है। इसके अलावा हम एक और चीज़ पर डिस्कशन करेंगे कि दक्षिण कोरिया खुद का एक पांचवी पीढ़ी का लड़ाकू विमान जो एफ थर्टी फाइव जैसा ही होगा उसे तेजी से बनाने में लगा हुआ है, उसका प्रोटोटाइप भी तैयार कर चुका है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने एफ थर्टी फाइव और ज़्यादा खरीदने का सौदा क्यों किया? क्योंकि चालीस वो पहले खरीद चुके हैं और बीस का नया ऑर्डर यानी कि साठ एफ थर्टी फाइव बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ऐसा दक्षिण कोरिया ने क्यों किया? क्योंकि इसे जानना इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि दक्षिण कोरिया का और भारत का केस एफ थर्टी फाइव के मामले में सिमिलर है। कैसे, मैं आपको समझाऊंगा, वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों जरा स्क्रीन पर नजर डालिए, जिसमें आपको एक आर्टिकल दिखा रहा हूं मैं, इसमें लिखा हुआ है कि दक्षिण कोरिया ने अमेरिका को नया एफ थर्टी फाइव खरीदने का ऑर्डर दिया है और ये एफ थर्टी फाइव थोड़े अलग तरीके के होंगे, क्योंकि जो मतलब कि दक्षिण कोरिया के पास पहले से चालीस का ऑर्डर उन्होंने दे रखा है, सात अरब डॉलर की कीमत का जो सौदा इन्होंने किया था अमेरिका के साथ, इसमें इन्हें चालीस एफ थर्टी फाइव ए मिलने थे। ए मतलब कि जो इसका स्टार्टिंग वेरिएंट होने वाला है। और इतना ही नहीं, अमेरिका इन्हें आठ एफ थर्टी फाइव डिलीवर कर चुका है और यह भी कहा है कि आने वाले जो बत्तीस एफ थर्टी फाइव होंगे ये इन्हें अगले साल के अंत तक हंड्रेड परसेंट डिलीवर हो जाएंगे। तो यानी कि इन्हें कोई ज़्यादा रश करने की जरूरत नहीं थी कि कोई और नया हथियार खरीदे, एफ थर्टी फाइव काफ़ी है चीन को कंटेन करने के लिए। तो फिर दक्षिण कोरिया ने नए एफ थर्टी फाइव बीस खरीदने का सौदा क्यों किया है, मैं आपको बताता हूँ कारण उसका। उसका सबसे बड़ा कारण है चीनी नौसेना। दरअसल चीन के पास नए नए एयरक्राफ्ट कैरियर वो बना रहे हैं, दो वे बना चुके हैं और तीसरा भी लगभग बनाने में लगे हुए हैं। इसके अलावा एक और बहुत बड़ा सुपर कैरियर वो बनाने में लगे हुए हैं, जो कहा जा रहा है कि अमेरिकन सुपर कैरियर से भी, जो उनकी यूएसएस निमित्ज से भी काफ़ी बड़ा होने वाला है। तो ऐसे में साउथ कोरिया को डर ये है कि उसके पास कोई एयरक्राफ्ट कैरियर है नहीं, और अगर वो बनाएगा तो इसमें खर्चा तो आएगा ही अरबों डॉलर का। इसके अलावा इसमें एक दिक्कत ये भी है कि उसे मेंटेन करने का खर्चा और फिर उसके लिए स्पेशल फाइटर जेट खरीदने का खर्चा जो उस पर ही लैंड हो सके, और समय बहुत लगेगा। दक्षिण कोरिया को पता है कि उसके पास इतना समय नहीं है क्योंकि चीन लगातार अपने चारों तरफ फैलता जा रहा है। तो ऐसे में उन्होंने एक स्मार्ट डिसीजन लिया जो जापान ने भी लिया था। कैसे? उनके पास एक हेलीकॉप्टर कैरियर है, वो भी बहुत छोटा, उस पर लेकिन दिक्कत यह है कि उस पर सिर्फ़ हेलीकॉप्टर ही लैंड हो सकते हैं, उस पर आप फाइटर जेट लैंड नहीं करा सकते। लेकिन दुनिया में एकमात्र ऐसा फाइटर जेट है जो उस पर लैंड हो सकता है, और वो फाइटर जेट है एफ़ थर्टी फाइव का एडवांस वर्जन। जी हाँ एफ़ थर्टी फाइव का एक एडवांस वर्जन आता है जिसे सी के नाम से जानते हैं। सी जो एफ़ थर्टी फाइव सी है ना, उसकी खासियत ये है कि वो हेलीकॉप्टर जैसे ही टेक ऑफ़ कर सकता है और हेलीकॉप्टर जैसे ही लैंड कर सकता है। ये सबसे बड़ी खासियत है, आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं जिसमें आपको दिख रहा होगा कि एक जो एफ़ थर्टी फाइव है वो सीधे हेलीकॉप्टर की जैसे लैंड कर सकता है, हेलीकॉप्टर जैसे ही उठ सकता है। इसका फायदा है कि इसे छोटी से छोटी जगह पर भी उतारा जा सकता है और वहाँ से उड़ाया भी आसानी से जा सकता है। जबकि नॉर्मल जो एफ जो मतलब कि फाइटर जेट होते हैं, कोई भी फाइटर जेट हो चाहे, उसे मतलब कि रनवे की ज़रूरत होती है, लेकिन एफ़ थर्टी फाइव को उसकी कोई खास ज़रूरत नहीं होती। इससे पहले दक्षिण कोरिया ने जो चालीस ऑर्डर दिया था वो एफ़ थर्टी फाइव ए का था, जो नॉर्मल फाइटर जेट की तरह ही मतलब कि उड़ सकता है, नॉर्मल की तरह उसे भी रनवे चाहिए। लेकिन दक्षिण कोरिया ने अपनी नौसेना को मजबूत करने के लिए, इसे देखिए कितना फायदा होगा दक्षिण कोरिया को कि दक्षिण कोरिया को एक तो समय बच गया, क्योंकि आप जानते हैं कि उसके पास इतना समय नहीं था कि चार पाँच साल लगाकर वो एक एयरक्राफ्ट कैरियर बना सके। दूसरा खर्चा बच गया उसे एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने का, जिसमें करीबन दो से ढाई अरब डॉलर बिल्कुल खर्च होने वाले थे, क्योंकि स्टार्टिंग में बना रहे थे। इसके अलावा अगर वो किसी देश से खरीदते भी तो उसमें भी आसानी से डेढ़ से दो अरब डॉलर का खर्चा होने वाला था और समय दो से तीन साल ईजिली अगर सब कुछ सही चला तो। तो यानी कि सब कुछ बचा लिया है और अब अमेरिका से उन्होंने एक्स्ट्रा पेमेंट कहा है कि हम कर सकते हैं, लेकिन आप हमें जल्द से जल्द पहुंचा दीजिए और अमेरिका के पास ऐसी जो प्रोडक्शन लाइन है कि वो तेज़ी से इन्हें बना सकता है। अब बात कर लेते हैं कि इनसे भारत को कितनी बड़ी मदद होगी। देखिए, चीन पर प्रेशर बनाने के लिए पूरे हिंदू महासागर को मतलब कि संभाल के रखा है भारत ने, पूरा एरिया भारत ने संभाल रखा है, दक्षिण चीन सागर को संभाल के रखा है एक तरीके से अमेरिकी नौसेना ने। लेकिन जो दक्षिण चीन सागर से ऊपर का इलाका है ना, वो पूरी तरीके से वहाँ पर इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं बन पा रहा था। कारण था जापान की कमज़ोर नौसेना, और उसे मजबूत करने के लिए उन्होंने एफ़ थर्टी फाइव खरीदे हैं एडवांस वर्जन वाले, जो मतलब कि टेक ऑफ कर सकते हैं शॉर्ट में और टेक ऑफ लैंडिंग भी कर सकते हैं हेलीकॉप्टर, जैसे मैंने आपको बताया वर्टिकल तौर पर। और ऐसा ही खरीदे हैं अब दक्षिण कोरिया ने, जिससे कि वहाँ की जो दोनों देशों की नौसेनाएँ हैं बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएंगी और चीन को पूरी तरीके से सील कर देंगी। ये भारत को बहुत बड़ा फायदा होगा। और भारत और जापान के और भारत और दक्षिण कोरिया के संबंध बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं और इन दोनों देशों के साथ हमारे कई डिफेंस रिलेशन भी है। दक्षिण कोरिया भारत को हथियार भी बेचता है और इससे दोनों देशों के रिश्ते बहुत ही बेहतर माने जाते हैं और दोनों देशों की नौसेनाओं का कोऑर्डिनेशन भी बहुत अच्छा माना जाता है। और चीन के लिए तो बहुत ज़्यादा घातक ये होने वाला है, क्योंकि अब चारों देश मिलकर भारत, जापान, अमेरिका और दक्षिण कोरिया चीन को पूरी तरीके से सील कर देंगे और बैकिंग के लिए ऑस्ट्रेलिया की भले छोटी लेकिन नौसेना वहां पर होगी। और अब बात कर लेते हैं कि दक्षिण कोरिया खुद का एक पांचवी पीढ़ी का एफ़ थर्टी फाइव जैसा ही फाइटर जेट बना रहा है, उसका प्रोटोटाइप भी तैयार कर चुका है, लेकिन फिर भी वो एफ़ थर्टी फाइव क्यों खरीद रहा है? तो देखिए, इसमें दक्षिण कोरिया और भारत का केस सिमिलर है। भारत खुद का भी एम का बना रहा है दक्षिण कोरिया की ही तरह। तो इसका सबसे सही आंसर ये है कि भारत और दक्षिण कोरिया दोनों का जो पांचवी पीढ़ी का लड़ाकू विमान का प्रोजेक्ट है एम का और उनका एफ एक्स करके नाम है, उसे दस साल लगने वाले हैं। लेकिन चीन जिस तरीके से लगातार पैर पसार रहा है इस क्षेत्र में, उससे दोनों देशों की सुरक्षा को बहुत बड़ा खतरा है। तो दोनों देशों ने अपने यहाँ पर फिलहाल जो अपने प्रोजेक्ट हैं उन्हें तो स्पीड दी है, भारत ने भी और दक्षिण कोरिया ने भी, लेकिन दक्षिण कोरिया ने एक कदम आगे इसलिए बढ़ा दिया है कि उन्होंने थोड़े पैसे उनके खर्च हुए, लेकिन एक एफ थर्टी फाइव जैसा पांचवी पीढ़ी का लड़ाकू विमान उन्होंने अभी ले लिया और अमेरिका ने उन्हें तेज़ी से डिलीवरी भी कर दिया, जिससे कि उन्होंने अभी के लिए अपनी सुरक्षा को बहुत ही ज़्यादा मजबूत कर लिया है। तो फिलहाल तो यही दोनों का केस सिमिलर देखते हैं कि भारत क्या एफ थर्टी फाइव खरीदता है या फिर कोई और फाइटर जेट भारत देखता है। तो आने वाले समय में इस पर मैं आपको अपडेटेड रखूंगा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी बहुत सारी डिफेंस, फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस रिलेटेड वीडियो के लिए। Thank you much watching video.